हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Nursing ki Duniya में। तो साथियों, आज की जो वीडियो है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग एंड यूज़फुल रहने वाला है आप सभी BTSC ANM 10709 वाले कैंडिडेट के लिए। जी हाँ, एक सीट अगर फिक्स करना चाहते हैं तो इस वीडियो को अवश्य पूरा देखें और ये चाइल्ड हेल्थ नर्सिंग का रहने वाला है। दोस्तों, चाइल्ड हेल्थ नर्सिंग से आप सभी का बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन आएंगे पेपर में, ठीक है। तो इस वीडियो को पूरा अवश्य देखें। तो चलते हैं, वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं आज का क्लास नंबर सिक्स रहने वाला है चाइल्ड हेल्थ नर्सिंग का। गाइस, अगर आप लोग डेली वे में क्विज करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल Nursing ki Duniya ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट जो है डेली वे सुबह में नौ ए एम एंड रात के दस पी एम में जो है डेली क्लास, डेली क्लास जो भी करवाया जाता है उसका वहाँ पे क्विज चलता है, ठीक है, ऑल सब्जेक्ट का। तो आप वहाँ से जाके देख सकते हो। फिलहाल चलते हैं, हम स्टार्ट करते हैं क्लास को। सो, दोस्तों, पिछले वीडियो में मैं जो है आप सभी को वीएनिंग पढ़ाई थी, ठीक है। वीएनिंग क्या है, वीएनिंग का क्या प्रॉफिट है, लॉस है, ठीक है, वो सब पढ़ाई थी। फिलहाल आज के वीडियो में हम आपको पढ़ाने जा रहे हैं यूनिट थ्री, ठीक है। और यूनिट थ्री जो है चाइल्ड हेल्थ नर्सिंग का राइट ऑफ यहाँ पे चिल्ड्रंस, आप अपने सिलेबस में भी देख पाएंगे कि बच्चों का अधिकार दिया हुआ है, ठीक है। फिलहाल यहाँ पे चलते हैं, यहाँ पे चिल्ड्रंस राइट जो है क्या कुछ है। तो यहाँ पे फर्स्ट जो है, पहला जो है चिल्ड्रंस राइट, ये है हर बच्चे को प्यार और समझ मिलने की अधिकार है, सामाजिक सुरक्षा, पोषण, घर और चिकित्सक देखभाल मिलने का अधिकार है, ठीक है। यानी कि हर बच्चे को ये सब, बच्चे को जो है फ्री एजुकेशन मिलने का अधिकार है, खेल प्ले मनोरंजन मिलने का अधिकार है, ठीक है। इन सभी से गाइस आप सभी के यहाँ पे पूरा सिलेबस से जो है क्वेश्चन आएगा। सो आप सभी सिर्फ ऑब्जेक्टिव पे ही नहीं, थ्योरी पे थोड़ा सा फोकस कीजिए। थ्योरी अगर अच्छा रहेगा तो आप लोग ऑब्जेक्टिव अच्छा कर लोगे। बच्चों का नाम और राष्ट्रीयता यानी कि नेशनैलिटी मिलने का अधिकार है। यदि बच्चा विकलांग है, हैंडीकैप है तो उसे विशेष देखभाल का अधिकार है, ठीक है। आपदा के समय सबसे पहले बच्चों को बचाने का अधिकार है और समाज में एक उपयोगी सदस्य बनाने का अधिकार है। इसके साथ ही बच्चों में समझ, शांति और भाईचारों के बीच में बड़े होने का अधिकार है। इसके साथ जो है जाति, लिंग, राष्ट्रीयता देख लीजिए और सामाजिक मूल्यों के बिना परवाह किए सारे अधिकारों को मिलने का अधिकार है। इसके साथ बाल मजदूरी जो है क्या है, यानी कि चौदह साल से बताया जा रहा है कि चौदह साल से छोटे बच्चों से किसी भी तरह की मजदूरी करवाना या काम लेना उसकी इच्छा अनुसार या इच्छा के खिलाफ को बाल मजदूरी कहते हैं। ये जो है गैर कानूनी, यहाँ पे देख लीजिए कानूनी अपराध है, ये देख लीजिए। इसका जो कॉज है, कॉज है गरीबी यानी कि पॉवर्टी। जो बच्चे गरीब हैं उनका अगर चौदह से नीचे साल के हैं और उनको दबाव में लाकर उनसे काम करवाया जाता है तो ये बाल मजदूरी कहलाता है। देख लीजिए फ्री एजुकेशन ना मिलना, अगर आप फ्री में एजुकेशन नहीं दिलाते हो उसका, अशिक्षा, अनएजुकेटेड, अनाथ देख लीजिए, आबादी का बढ़ना और घरेलू समस्या का कारण भी ये हो सकता है। खैर यहाँ पे जो है बाल मजदूरी कानून के बारे में जा, जानकारी न होना, अगर बाल मजदूरी कानून के बारे में जानकारी नहीं है तो भी यहाँ पे बाल मजदूरी लोग करवाते हैं, तो ये सब जो है ये अपराध है। यहाँ पे बाल मजदूरी के रोकथाम हम कैसे करेंगे, तो हर बच्चे को अनिवार्य शिक्षा देंगे, यहाँ पे शिक्षा के लाभ के बारे में बताएंगे, बाल मजदूरी ना हो इसके लिए लोगों को जागरूक करेंगे, ठीक है, बताएंगे। सरकार द्वारा बनाए गए कानूनों को यहाँ पे सख्ती से कार्रवाई करेंगे। बच्चों को यहाँ पे काम करवाने वाले चाइल्ड लेबर एक्ट के अंतर्गत तहत जो है सजा देनी चाहिए। बच्चों को जो भी काम करवाते हैं उनको क्या करना चाहिए, चाइल्ड लेबर एक्ट के अंतर्गत उनको सजा देनी चाहिए, ठीक है। और इसके साथ जो है यहाँ पे बाल श्रमिक को समाज की मुख्य धारा से जोड़ना होगा, ठीक है। तो ये सब जो है जोड़ना भी क्या है, देख लीजिए, शारीरिक सम, शारीरिक एवं आर्थिक रूप से कमजोर बच्चों के लिए विशेष शिक्षा जैसे कि कौशल कला, खेल कूद में समायोजन करना। अब ये जो है द चाइल्ड लेबर एक्ट जो है कब पारित हुआ, तो उन्नीस सौ छियासी में ये पारित हुआ था, ठीक है। अब चाइल्ड एब्यूज देख लेते हैं, यानी कि बाल शोषण, बाल प्रताड़ना, बाल उत्पीड़न क्या है। तो देख लीजिए ये जो है मानसिक या माता पिता या बच्चों को विशेष यहाँ पे देखभाल करने वाले या किसी अन्य एडल्ट वयस्क द्वारा बच्चों के साथ फिजिकली, मेंटल, मेंट यहाँ पे जो है मेंटली, इमोशनली या सोशली, यानी कि शारीरिक, मानसिक, भावनात्मक, सामाजिक या फिर यहाँ पे बुरा व्यवहार, ठीक है, करने को चाइल्ड अब्यूज़ कहते हैं। क्या कहते हैं, चाइल्ड अब्यूज़ कहते हैं। इसका जो टाइप है ये physical abuse, sexual abuse, emotional abuse and यहाँ पे जो है निग्लेक्टेड अब्यूज़ है, ठीक है। ये चार टाइप्स के हैं। और फिजिकल अब्यूज़ में जो आते हैं, बच्चे को शारीरिक तौर पर हानि पहुंचाना, जैसे कि चोट के निशान, जलने के निशान, खरोंच के निशान, हड्डी का टूटना, तो ये सब जो है फिजिकल अब्यूज़ में आ जा रहा है। ये सेक्सुअल अब्यूज़ जो है बच्चों के जेनाइटल पार्ट्स में, यानी कि सेंसिटिव पार्ट के साथ छेड़छाड़ करना, जैसे कि सेक्सुअल एक्ट और जो है ये इसके साथ ही जो है एक्ट के साथ क्या है मोलेस्टेशन ईटीसी, तो ये सब जो है हमारा सेक्सुअल अब्यूज़ में आ जाता है। इसके साथ इमोशनल अब्यूज़ जो है बच्चों के यहाँ पे भावना के साथ, क्या है, बच्चों की भावना के साथ खेलना, जिससे बच्चों के आत्मसम्मान को हानि पहुंचाते हैं, जैसे गाली देना, डांटना, धमकी देना, तो ये सब इमोशनल अब्यूज़ में आ जाते हैं। ओके, और ये जो है निगलेक्टेड यहाँ पे चाइल्ड अब्यूज़ जो है नज़रअंदाज या नकारे गए बच्चे को यहाँ पर निगलेक्टेड चाइल्ड कहते हैं, ठीक है। जैसे कि बच्चों की देखभाल के कारण बार बार चोट लगना, बीमार होना, कुपोषण होना, चीज़ों को चुराना, तो ये सब जो है निगलेक्टेड चाइल्ड में। अगर कोई बच्चा चोरी करके लाया, हम उसको देख लिए हैं और फिर भी उसको इग्नोर कर रहे हैं, तो ये किस में आएगा, ये निगलेक्टेड चाइल्ड में आ जाएगा, ठीक है। सो इस प्रकार इसका जो कॉजेज है ये अशिक्षा हो सकता है, ठीक है। अशिक्षा देख लीजिए, बेरोजगारी, गरीबी, घरेलू समस्या, इसका भी है नशा करना, यानी कि सब्सटेंस अब्यूज, अल्कोहल, ड्रग अगर कोई यूज़ करते हैं तो बच्चे को निगलेक्ट करते हैं। जनसंख्या का बढ़ना भी हो सकता है, अगर चार बच्चे हैं तो उसमें से एक को निगलेक्ट करना तो बनता है, ठीक है। अब इसका जो प्रिवेंशन है, इसका प्रिवेंशन क्या है, प्रत्येक बच्चे को शिक्षा मिलना चाहिए, पोवर्टी के बाद सेक्स एजुकेशन ज़रूरी है, ठीक है। माता पिता को काउंसलिंग यानी कि परामर्श करना चाहिए, घरेलू समस्या को कम करने की कोशिश करना चाहिए और बच्चों के अधिकार के बारे में जागरूक करना चाहिए। इसके साथ देख लीजिए, ज़रूरतमंद के लिए, ज़रूरतमंदों बच्चों के लिए चिल्ड्रंस होम बनाना चाहिए तथा ऐसे स्थान पर सूचना की कड़ी व्यवस्था रखनी चाहिए। और ये जो है बच्चों बच्चों में यहाँ पे जो है बच्चों से कम यहाँ पे काम कराने वाले को तथा नकारे हुए बच्चों के लिए कानून का सहारा लेंगे। तो इस प्रकार जो है इसका देख लिए आप लोग चाइल्ड अब्यूज़ किस प्रकार ख़त्म हुआ। इन बालकों की संरक्षण हेतु कानूनी जो व्यवस्था है ये जो है अनाथालय, ठीक है, अनाथालय यानी कि ऑर्फेनेज, ठीक है। बच्चों यहाँ पे देख लीजिए, बच्चे जिसके बच्चे जिसके माता पिता इस दुनिया में नहीं है उन बच्चों को इस आश्रम या अनाथालय में रखा जाता है, ठीक है। और ये जो है बाल सुधार गृह बच्चों को सुधारने या फिर बेहतर इंसान बनाने के लिए जो फोस्टर होम में बच्चों को रखा जाता है, यहाँ से माता पिता अपने बच्चों को वापस अपने घर में ले जा सकते हैं, ठीक है। और ये जो है गोद लेना यानी कि एडॉप्शन, ठीक है। अनाथालय से अनाथ बच्चे को गोद लेना एडॉप्शन कहलाता है, यानी कि अडॉप्ट किया बच्चों को, आपने सुना भी होगा, ठीक है। रिमांड होम यानी कि हवालात गृह, जब आठ से सोलह साल के बच्चे के द्वारा कोई भी अपराध क्राइम हो जाता है तो उसे रिमांड होम में रखा जाता है, यानी कि इस, इसके बाद जब बच्चे अठारह साल के हो जाते हैं तो फिर से उनको जो है बाल दोष सुधार संस्थान में रखा जाता है। जब बच्चा सोलह से अठारह साल के बच्चे के द्वारा कोई अपराध हो जाता है तो उस बच्चे को जो है बाल दोष सुधार संस्थान में रखा जाता है। यहाँ पे आठ से सोलह साल का बच्चा को कहाँ रखा जाता है, तो ये रिमांड होम यानी कि हवालात गृह, और ये जो है बाल दोष सुधार संस्थान में रखा जाता है। इसके बाद फीमेल जो है फीमेल इन्फेंटिसाइड, ठीक है, देख लीजिए ये जो है एक से यहाँ पे एक से उम्र वाले कन्या, देख लीजिए एक साल से कम उम्र वाले जो कन्या है यानी कि फीमेल चाइल्ड है उसको मार डालने को फीमेल इन्फेंटिसाइड कहते हैं। फीमेल, अब आपके यहाँ पर जो है ऑब्जेक्टिव में आ सकता है कि फीमेल इन इन्फेंटिसाइड किसे कहते हैं, तो एक यहाँ पे आपको दिया रहेगा भ्रू कन्या भ्रूण हत्या, या फिर यहाँ पे फीमेल फोर्टीसाइड दिया रहेगा। फीमेल इन्फेंटिसाइड एक से यहाँ पे एक से कम उम्र वाले बच्चे को, दो से कम उम्र वाले, तीन से कम, चार से, तो आप ये पढ़े रहेंगे तभी तो आपको फीमेल इन्फे इन यहाँ पे जो है इन्फेंटिसाइड क्या होता है आपको पता चलेगा। बाकी फीमेल फोर्टीसाइड जो है यानी कि कन्या भ्रूण हत्या, देख लीजिए यहाँ पे जो है प्रसव से पहले भ्रूण जांच करा, यानी प्रसव से पहले भ्रूण जांच करा, लड़का है या लड़की, यानी कि लिंग की जांच कराना, और गर्भपात में ही, यहाँ पे गर्भपात में ही हत्या करने को, भ्रूण हत्या करने को फीमेल फोर्टिसाइड कहते हैं। और इसका जो कारण है, इसका भी कारण है गरीबी, ठीक है, गरीबी बहुत ही मुख्य कारण है, शिक्षा का अभाव, बेरोजगारी का कारण, जनसंख्या में वृद्धि का कारण, दहेज का बोझ, तो इन सब कारणों से जो है फीमेल फोर्टिसाइड होता है। एंड इसके साथ ट्रेडिशनल जो है यहाँ पे प्रैक्टिस यानी कि पारंपरिक अभ्यास के कारण लड़कों को ही बुढ़ापे का सहारा समझना, तो ये सब जो है फीमेल फोर्टिसाइड का कारण है। अब इसका जो प्रिवेंशन है, शिक्षा प्रदान करेंगे, दहेज प्रथा को ख़त्म करेंगे, माता पिता को परामर्श करना चाहिए, ठीक है, उनका काउंसलिंग करना चाहिए। ऐसा कुछ नहीं है, आजकल बेटी भी एक से एक बढ़कर काम कर रही है, सहारा बन रही है, तो इस प्रकार उनका समझाना है। गांव-गांव में वो शहर शहर जाकर बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का अभियान के बारे में जागरूक करना, लड़का लड़की में भेदभाव को दूर करने के लिए जागरूक करना, तो इन सब पे जोर देना होगा। इन प्रसव से पहले भ्रूण जांच करना जो संबंधित अधिनियम है उन्नीस सौ चौरानवे में बना था, ठीक है, और ये जो है P C P N D T के अंतर्गत आते हैं, यानी कि प्री यहाँ पे कौन, और इसका फुल फॉर्म जो है आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे प्री यहाँ पे जो है conception and pre natal diagnostic techniques, ठीक है, ये देख लीजिए। और ये जो है उन्नीस सौ चौरानवे में लागू किया गया था। इसके बाद बात आती है डिलीवरी, ठीक है, तो डिलीवरी में हम क्या करते हैं, first of all vital sign, vital sign is most important, ठीक, देख लीजिए वाइटल साइन एंड न्यूनेटल, ठीक है, न्यू बॉर्न का temperature, pulse, respiration, blood pressure, यहाँ पर जो है कैपिलरी रिफिल टाइम्स यानी कि C R T, saturated पर ऑक्सीजन, एस पी ओ टू, ठीक है, तो ये सब बहुत ही ज़्यादा मैटर करता है। अब टेम्परेचर जो है एक मंथ से कम उम्र वाले बच्चे, का टेम्परेचर 36.5 से 37.5 सेल्सियस होता है, यानी कि वो बहुत ही ज़्यादा देख लीजिए यहाँ पे। और इसका जो फॉरेनहाइट में है ये 97.7 से 99.5 डिग्री फ़ारेनहाइट हो सकता है न्यू बॉर्न का, ठीक है, एक मंथ से कम उम्र वाले बच्चे का। और एक मंथ से ज़्यादा उम्र के बच्चों का जो टेम्परेचर होता है 36.6 से 37.2, ठीक है, यानी कि 97.8 से 98.9 फ़ारेनहाइट तक होता है। न्यू बॉर्न का जो है, न्यू बॉर्न बेबी का जो है टेम्परेचर चार जगह से ले सकते हैं, एक्सिला, रेक्टम, ओरल और यहाँ पर जो है देख लीजिए टिम्पैनिक मेम्ब्रेन से भी ले सकते हैं। यही अडल्ट की बात करें हम यहाँ पे तो 37 डिग्री सेल्सियस रहता है, 98.6 डिग्री फ़ारेनहाइट, ठीक। अब एक्सिला, एक्सिला मेथड में जो है यहाँ पे थर्मामीटर को 3 से 5 मिनट तक एक्सिला में एक्सिला के सेंटर में रखना होता है। अगर एक्सिला से टेम्परेचर ले रहे हैं तो जो भी रिजल्ट आया उसमें प्लस एक करना है, ठीक है। और अगर हम रेक्टम से ले रहे हैं तो रेक्टल मेथड में यहाँ पर जो थर्मामीटर को एक से दो मिनट तक रखना होता है। अगर रेक्टम में थर्मामीटर लेंगे तो जो भी रिजल्ट आएगा उसमें से माइनस एक करेंगे। अगर ओरल से लेते हैं, अगर ओरल से टेम्परेचर लेंगे तो ओरल को दो से पाँच मिनट तक रखना है। अगर ओरल में थर्मामीटर ले रहे हैं तो इसमें प्लस माइनस करने की ज़रूरत नहीं है, जो भी रिजल्ट आएगा वही टेम्परेचर होगा। नवजात शिशु में जो है टेम्परेचर लेने का जो मेथड है वो टच मेथड है, क्लिनिक थर्मोमीटर है या फिर डिजिटल थर्मोमीटर है, ठीक है। तो पल्स रेट देखते हैं तो यहाँ पे जो है फीटस का नॉर्मल हार्ट रेट 120 से 160 बीट पर मिनट होता है। वही नवजात शिशु का, ठीक है, नवजात शिशु का नॉर्मल टेम्प जो है यहाँ पे हार्ट बीट 120 से 160 बीट पर मिनट होता है, यानी कि यहाँ पे फीटस और नवजात शिशु दोनों का सेम होता है। अब स्टेथोस्कोप के डायफ्राम के द्वारा यहाँ पे एपिकल साइड से हार्ट रेट सुना जाता है, एपिकल साइड से, ठीक है, हार्ट रेट सुना जाता है। और ये जो है यहाँ पे रेडियल, ब्रेंकियल, रेडियल और फिमोरल पल्स से भी बच्चों का पल्स ले सकते हैं, जिसका कि नॉर्मल रेंज न्यूबॉर्न का नॉर्मल रेंज कितना रहेगा 120 से 160 बीट पर मिनट और लेस देन सिक्स मंथ का अगर छः मंथ से कम का रहेगा तो 120 से 140 बीट पर मिनट, अगर छः मंथ से बारह मंथ का बच्चा है तो 110 से 120 पर मिनट बीट पर मिनट। और इधर देख लीजिए एक साल से पाँच साल का अगर है तो यहाँ पे 90 से 110 बीट पर मिनट, पाँच से बारह साल का तो है 80 से 110 बीट पर मिनट, अगर एडल्ट हो गया है तो बहत्तर से 80, यहाँ पे 72 से यहाँ पे 18 बीट पर मिनट हो सकता है। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये अक्सर यहाँ पे जो है एग्जाम में आते रहे, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ठीक है। अब रिस्पिरेशन, ठीक है, नॉर्मल रेंज रिस्पिरेशन का जो है यहाँ पे बर्थ का, बर्थ से दो मंथ तक 40 से 60 भी यहाँ पे जो है ब्रीथ पर मिनट, और ये जो दो मंथ से एक साल का अगर है तो 20 से 40 ब्रीथ पर मिनट, एक से अगर पाँच साल तक का है तो ये हो जाएगा आपका 20 से 30 ब्रीथ पर मिनट, और पाँच से यहाँ पे 10 साल का है तो 15 से 20 ब्रीथ पर मिनट। अगर एडल्ट है तो 16 से 20 और 18 से 24 के बीच में रहता है। तो इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये सब क्वेश्चन आते रहते हैं, ठीक है। सो गाइस इस प्रकार ब्लड प्रेशर का भी देख लेते हैं। ब्लड प्रेशर का जो नॉर्मल रेंज है न्यू बॉर्न का, ये सिस्टोलिक में 50 से 75 एम एम एच जी और डाई डायसिस्टोलिक जो है ये पच्चीस से पैंतालीस एम एम एफ एच जी, ठीक है। तो इस प्रकार जो है पचास से पचहत्तर वाई देख लीजिए सिस्टोलिक और डायस्टोलिक, ठीक है, एम एम एच जी। यही एडल्ट की बात करें हम तो एक सौ बीस से एक सौ अस्सी एम एम एच जी रहता है। कैपिलरी रिफिल टाइम जो है C R T, blood vessels के सबसे छोटे वेसल्स को कैपिलरी कहते हैं। ब्लड वेसल्स के सबसे छोटे वेसल्स को क्या कहते हैं? तो कैपिलरी कहते हैं। और कैपिलरी में ब्लड कितने देर में रिफिल होता है, रिफिल होता है तो चेक करने को सी आर टी कहते हैं। यानी कि कैपिलरी में ब्लड कितना देर रिफिल होता है चेक करने के मेथड को हम सी आर टी, ठीक है, सी आर टी यानी कि capillary refill time C R T कहते हैं, ठीक है। बात देख लीजिए यहाँ पे नवजात शिशु को सी आर टी चेक करने के लिए जो है स्टर्नम यानी यानी कि देख लीजिए स्टर्नम में पा, पाँच सेकेंड पाँच सेकेंड के लिए हल्का सा दबाया जाता है, पाँच सेकेंड के लिए हल्का सा दबाना होता है। फिर तीन सेकेंड के अंदर कैपिलरी रिफिल को चेक या फिर ऑब्जर्व करेंगे, उसे ही सी आर टी चेकअप कहते हैं। तो ये देख लीजिए। इसके बाद चलते हैं सैचुरेटेड पर ऑक्सीजन यानी कि एस पी ओ टू। तो एस पी ओ टू का मतलब ब्लड में ऑक्सीजन की मात्रा, ब्लड में ऑक्सीजन की मात्रा यानी कि नॉर्मल रेंज इसका जो है टर्म बेबी का, ठीक है, ये एस पी ओ टू नब्बे से पंचानवे परसेंट हो सकता है। ये प्री टर्म बेबी है उसका जो है अट्ठासी परसेंट है S P O two. Adult में जो होता है ये नब्बे से सौ होता है। तो ये देख लिए। और ब्लड ब्लड से जो है यहाँ पे ऑक्सीजन की मात्रा कम होने पर ऑक्सीजन दिया जाता है। और नवजात शिशु को तीन तरह से ऑक्सीजन दे सकते हैं, ये ऑक्सीजन होल, मास्क और नेजल।
तो इस प्रकार इसको देख लिए। और पल्स जो है, पल्स ऑक्सीमीटर या फिर मल्टी पर, मल्टी जो है पैरामीटर या डिजिटल एस पी ओ टू से प्रोब के द्वारा जो है हम S P O two check करते हैं। और तो इस प्रकार देख लिया। सो गाइस, कैसी लगी इन्फॉर्मेशन? नेक्स्ट क्लास में हम के एम सी यानी कि कंगारू मदर केयर पे बात करेंगे। कंगारू मदर केयर क्या है वो देखेंगे। फिलहाल आज के क्लास में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, वीडियो को शेयर करें दोस्तों में, क्योंकि अब टाइम बहुत कम है हमारे पास, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे क्लास करें। हमारे प्ले लिस्ट में जा कर के आप पूरा यहाँ पे प्ले लिस्ट का सारा आप देख सकते हो, ठीक है। बहुत सारा मैं कर, पहले ही करवा चुकी हूँ, ठीक है, हम करवा चुके हैं, तो वो भी आप जा कर के देख सकते हैं। सो गाइस, कैसा लगा कमेंट ज़रूर कीजिएगा। आपके लिए आपका एक फीडबैक हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा मोटिवेशन देता है। सो कमेंट करना ना भूलें। अगर आप डेली वे में क्लास करना चाहते हैं तो आप हमारा जो है एक और चैनल है, ठीक है, नर्सिंग वर्ल्ड, ठीक है, नर्सिंग वर्ल्ड, उसका भी लिंक जो है हमारे टेलीग्राम चैनल में दे दिया गया है। सो उस पर भी आप क्लास डेली वे में कर सकते हो। फिलहाल मिलते हैं इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए चैनल पर बने रहे। Bye bye, take care.